हलो फ्रेंड्स कृष्णा की रसोई में आज आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड का मिल्क केक जो बहुती टेस्टी और बहुती जल्दी बन जाता है इसमें ऐसा कोई भी समान यूज नहीं करूंगी जो हमारे घर में आसानी से नहीं मिलता वही समान यूज होगा जो आमारे घर में आसानी से मिल जाता है चलिए अब हम बनाते हैं ब्रेड का मिल्क केक यह बहुती टेस्टी बनता है बिल्कुल मार्केट जैसा और बहुत जल्दी बनके तयार हो जाता है चलिए अब हम बनाते हैं मिल्क केक इसके लिए मैंने 5-6 ब्रेड लिए है य यही ब्रेड आप यूज कर सकते हैं देखिए अब मैंने आटा ब्रेड ली है इस ब्रेड को हम ऐसे तोड़ लेंगे तोड़के इसे मिक्सी के जार में डालके दर दरा से हमें पीस लेना है ज्यादा बारिक नहीं पीस नहीं है इसा पीस नहीं कि दाने-दाने से रहें दरदरा सा पीस लेना है चलिए अब बनाते हैं मिल्क केक इसके लिए मैंने ये कड़ाई ली हैं और इस कड़ाई में हम यह जो बैसी फी ब्रेड है यह डाल लेंगे और इसको दो से तीन मिनट के लिए हमें सेक लेना है और गेस की फ्लेम याद रहे पूरे प्रोसेस में लो तो मेडियम फ्लेम पर अच्छा से सेक लेंगे ज्यादा गेस की फ्लेम ज्यादा नहीं रखना है वरना ब्रेड जल जाएगी इसलिए देखिए हमारी ब्रेड सिक्के तैयार हो गई है दो मिनट लगे हैं तीन मिनट लगे नहीं ब्रेड सिक्के तैयार हो गई है अब इसे ह एक प्लेट में निकाल लेते हैं प्लेट में निकाल लेने के बाद इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं और इसी कड़ाई को वापस गयास पर रखके इसमें मैंने एक कटोरी चीनी ली है जिसमें से आधा कटोरी चीनी अभी हम यूज करेंगे आधा कटोरी चीनी बाद मे युज करेंगे इस का चीर्णी को Low-to-medium flame पे 2-3 मिनट तक ऐसे चलाते रहेंगे और इसकी चासनी बनानी है हमें इसमें पानी एड बिल्कुल भी नहीं करना है केवल चीर्णी की ही चासनी बनानी है इसलिए हम इसे 2-3 मिनट तक Low-to-medium flame पे ऐसे पकाएंगे तो हमारी चासन बन के तैयार हो जाएगी तब तक फ्रेंट्स आग हमारे चैनल पर नहीं है तो लाइक एंड सस्क्राइब जरूर करें और घंटी की बेल आइकन को दबाए ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें सस्क्राइब करने का फ्रेंड्स पैसा नहीं लगता है और हमारी रेसिपि आपको कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताईएगा देखिए अब हमारी चीनी पेगलने लगी है चासनी बन गई है और इसे ऐसे धीरे धीरे एक से दो से तीन मिनट ऐसे रखेंगे तो यह हमारी चासनी बनके अच्छे से तैयार हो जाएगी अब इ दूद फ्रीज में रखा हुआ दूद नहीं डालना है हमें नॉर्मल दूद डालना है मैंने एक अच्छा दूद यूज लिकिया है इसलिए एक कप दूद डालके इसे अच्छे से हम चासनी में उबाल देंगे और मिक्स कर देंगे अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच मि milk powder आपके पास नहीं है तो आप दूद की मलाई को अच्छे से फेट कर और वो भी यूज कर सकते हैं अब इस milk cake को हम 10 से 15 मिनट के लिए दूद में अच्छे से mix कर देंगे ताकि milk cake के lumps नाम पने दूद में इसलिए हमें अच्छे से mix कर लेना है mix करने के बाद इसमें हमने 2 से 3 चमच नारियल का बुरादा एड किया है और नारियल का बुरादा 2 से 3 चमच एड करके इसे भी हम अच्छे से दूद में mix करके एक मिनट के लिए पका लेते हैं नारेल को नारेल को पकाने के बाद अच्छे से उबाल आ जाए दूद में उसके बाद देखिए दूद में उबाल आ गया है इसके बाद जो ब्रेड हमने सेख के रखी थी वही ब्रेड इसमें एड करके और हमें अच्छे से 2-3 मिनट के लिए mix करनी है इसमें देखिए ब्रेड को अब दूद में डालके और अच्छे से 2-3 मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे दूद के साथ तब तक आप हमारे चैनल पे हैं तो नए हैं तो like and subscribe जरूर कीजिएगा और comments करके बताईएगा कि मेरी recipe आपको कैसी लगे देखिए इस तरह हम 2-3 मिनट के लिए ब्रेड को दूद में अच्छे से पकाएंगे ब्रेड दूद को अपने अंदर सारे दूद को जब तक absorb नहीं कर लेती तब तक हम इसे ऐसे ही चलाती रहेंगे देखिए ब्रेड ने सारे दूद को अपने अंदर absorb कर लिया है इसी तरह हम इसे 2-3 मिनट तक अच्छे से चलाती रहेंगे अब इसमें हमने जो आधी कटोरी चीनी पहले बचा के रखी थी वो चीनी हम अब इसमें यूज करेंगे आधी चीनी पहले यूज कर ली थी आधी जो बचा के रखी थी वो अब हम इसमें यूज करेंगे 2-3 मिनट तक अच्छे से इसे पकाने के बाद ये हमने 14 कटोरी चीनी बचा के रखी थी वो इसमें एंड कर ली है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब चीनी डालने के बाद फिर ये डो एक बार स्मूथ हो जाएगा और एक मिनट के लिए हम इसे low to medium flame पे ही ऐसे ही पकाते रहना है ताकि चीनी पीघल जाए इसकी भी चासनी बन जाए और अच्छे से इस ब्रेड में मिक्स कर लेना है देखिए ये हमने अच्छे से ब्रेड में इसे मिक्स कर लिया है और ये हमारा milk एक बनने के लिए डो अच्छे से तयार हो गया है अब इस डो को हम निकालते हैं एक प्लेट में इसके लिए मैंने एक प्लेट ली है इस प्लेट में मैं गी लगा लोंगी अच्छे से पूरी प्लेट में हमें गी लगा लेना है और इस डो को गरम-गरम डो को ही प्लेट में निकाल लेना है निकाल के पल्टे या कल्ची से इस आप जो चाहे वो डाल ड्राइफूट से डाल सकते हैं डाल के ठंडा होने के लिए 10 से 15 मिनट रख देते हैं देश के 10 से 15 मिनट ठंडा होने के बाद हमारे ये मिलकेक तयार हो गया है इसे हम कर लेते हैं कटिंग देखिए कितने आराम से अच्छे से कटिंग हो रही है ये बि और ज्यादा कोई समान की जरुरत होती, देखिए कितना अच्छा हमारा मिल्क केक बनके तयार हुआ है, बिल्कुल मार्केट जैसा मिल्क केक तयार हुआ है, अब मैं इसे आपको काट के दिखाते हूं, देखिए कितना avons Черगा और स्मूथ है, और कितना दानेदार हमारा मिल्क क केक बन के तयार हुआ है जो मुँ में जाते ही पानी आ जाए ऐसा मिलक केक बन के तैयार हुआ है आप ही ज़रूग ट्राइ कीजिएगा कि आप किसी भी त्योहार पर यह मिठाई बना सकते हैं अगर तब तक वरेंड्स साथमारे चेनल पर नई हैं तो लाइक एंड सी डिस्क्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताएं मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी देखिए बहुत ही कम टाइम में और कम समान में बीना मावा के मिल केक तर्वन के तैयार हो गया है मिलते नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ फ्रेंड्स